गणेश वंदना के साथ कोई भी काम शुरू हो, ये परंपरा आदिकाल से हर हिंदू घर में चली आ रही है। विघ्नहर्ता, विघ्न विनाशक, मंगल मूर्ति आदि नामों से प्रसिद्ध श्री गणेश भगवान की पूजा सिर्फ घरों में ही नहीं बल्कि पूरे देश में एक राष्ट्रीय पर्व की तरह की जाती है। गणेश चतुर्थी हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। ये त्योहार भारत के विभिन्न भागों में मनाया जाता है, किंतु महाराष्ट्र में बड़ी ज़्यादा ही धूमधाम से मनाया जाता है। पुराणों के अनुसार इस दिन श्री गणेश का जन्म हुआ था। गणेश चतुर्थी पर हिंदू भगवान गणेश जी की पूजा की जाती है। कई प्रमुख जगहों पर भगवान श्री गणेश की बड़ी प्रतिमा स्थापित की जाती है। इस प्रतिमा की 9 या 11 दिन तक पूजा की जाती है। बड़ी संख्या में आसपास के लोग दर्शन करने पहुंचते हैं और 9 या 11 दिन बाद गाजे बाजे से श्री गणेश की प्रतिमा को किसी तालाब या जल में विसर्जित किया जाता है। गणेश जी शिव जी और पार्वती के पुत्र हैं। हाथी जैसा सिर होने के कारण उन्हें गजानन भी कहते हैं। इनका वाहन मूषक यानी चूहा है और गणेश जी को मोदक बहुत पसंद है। किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले गणेश जी का नाम लिया जाता है। गणेश चतुर्थी को गणेश जी का जन्म हुआ था। इस दिन लोग गणेश जी की मूर्ति को घर में स्थापित करते हैं। इस दिन व्रत रखने से विघ्नहर्ता गणेश प्रसन्न होकर समस्त विघ्न और संकट दूर कर देते हैं। अनंत चतुर्दशी वाले दिन भगवान गणेश का विसर्जन किया जाता है। शुक्ल पक्ष चतुर्थी में भाद्रपद के हिंदी महीने में इस उत्सव को देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि पहली बार चंद्रमा के द्वारा गणेश जी का व्रत रखा गया था, क्योंकि अपने दुर्व्यवहार के लिए गणेश द्वारा वो शापित थे। गणेश जी की पूजा के बाद चंद्रमा को ज्ञान और सुंदरता का आशीर्वाद मिला। भगवान गणेश हिंदुओं के सबसे बड़े भगवान हैं, जो अपने भक्तों को बुद्धि, समृद्धि और संपत्ति का आशीर्वाद देते हैं। मूर्ति विसर्जन के बाद अनंत चतुर्दशी पर गणेश चतुर्थी उत्सव समाप्त होता है। भगवान विनायक सभी अच्छी चीजों के रक्षक और सभी बाधाओं को हटाने वाले हैं। भारत में गणेश चतुर्थी सबसे प्रसिद्ध त्योहार है। इसे हिंदू धर्म के लोगों द्वारा हर साल बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। खास तौर पर बच्चे भगवान गणेश को बहुत पसंद करते हैं और उनकी पूजा कर बुद्धि और सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। लोग इस पर्व की तैयारी एक महीने पहले, हफ्ते या उसी दिन से शुरू कर देते हैं। इस उत्सवी माहौल में बाजार अपनी पूरी लय में रहता है। हर जगह दुकानों में श्री गणेश की मूर्तियां सजी रहती हैं और लोगों के लिए प्रतिमा की बिक्री को बढ़ाने के लिए बिजली की बहुत खूबसूरत रोशनी की जाती है।
भक्तगण भगवान गणेश को अपने घर ले आते हैं और पूरी आस्था से मूर्ति की स्थापना करते हैं। हिंदू धर्म में ऐसी मान्यता है कि जब गणेश जी घर पर आते हैं तो ढेर सारी सुख, समृद्धि, बुद्धि और खुशी ले आते हैं। हालांकि जब वो हमारे घर से प्रस्थान करते हैं तो हमारी सारी बाधाएं और परेशानियों को साथ ले जाते हैं। आप सभी को गणेश चतुर्थी की शुभकामनाएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना न भूलें।